बच्चों अब हम करते हैं इसका सेकंड टॉपिक जिसका नाम है solving equations having variable on both sides. भाई अब पहले वाले में क्या था, वेरिएबल जो था सिर्फ एक ही तरफ था हमारे पास, यही था ना, दूसरी तरफ क्या था, कांस्टेंट था। अब यहाँ पे क्या होगा, आपको left hand side and right hand side दोनों तरफ इक्वेशन के क्या होंगे, वेरिएबल होंगे, तो उसे कैसे सोल्व करना है वो हम देख लेते हैं। चलिए आ जाइए। तो एग्जाम्पल मैं आपकी बुक का ही ले रहा हूँ एग्जैक्टली, ताकि जब आप अगर बुक से जो पढ़े तो उसको आसानी रहे। एग्जाम्पल है आपके पास कि टू एक्स माइनस में three which is equal to x plus two, यही है ना। ओके, अब यहाँ पे देखो जब भी ऐसा कुछ भी आ जाए, चाहे देखो आगे जाके ऐसी इक्वेशन हो, सिंपल हो, कोई और भी ज़्यादा बड़ी पावर वाली हो, सबसे पहली चीज़ क्या होती है हमारे माइंड में कि जो भी हमारे पास वेरिएबल वाली टर्म्स है उसको एक तरफ ले जाओ और जो कांस्टेंट वाली है उसको दूसरी तरफ ले जाओ, ठीक है जी, ताकि क्या हो हमारी वेरिएबल एक तरफ होगी तो उसको सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी। तो देखो यहाँ पे क्या है, टू एक्स, ओके। अब क्या है यहाँ पे देखो माइनस थ्री है, मतलब थ्री सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो थ्री को उठा के हम उधर ले जाएंगे। ओके, देखो ये क्या है, ये नेगेटिव थ्री नहीं है, पहले इस चीज़ को ध्यान से समझो, ये थ्री है, थ्री क्या हो रहा है, वो सब्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। ये नेगेटिव थ्री होता तो माइनस, ये कैसे लिखा होता अगर ये नेगेटिव थ्री होता, ये माइनस और ये नेगेटिव थ्री, ये तो ऐसे लिखा होता नहीं, बट ये क्या है, ये माइनस यानी सब्ट्रैक्ट हो रहा है क्या, थ्री, ठीक है, इसको ऐसे पढ़ना। तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, यही चीज़ तो आपको थोड़ी सी गलत बता दी जाती है, यहाँ पे हम थ्री को ही लेके जाएंगे उधर, बट यहाँ पे ऑपरेशन चेंज होता है जब दूसरी तरफ जाते हैं, ये याद रखना क्या कि जब दूसरी तरफ जाते हैं तो ऑपरेशन चेंज होता है, जो नंबर होता है वो तो वैसे का ही वैसा रहेगा, ठीक है जी। चलो यहाँ पे नंबर क्या है मेरे पास, थ्री, वो क्या हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, तो दूसरी तरफ जाएगा तो वो ऐड हो जाएगा, एक्स प्लस टू, थ्री उठ के इधर आया, इधर सब्ट्रैक्ट था, इधर ऐड हो गया, बस। अब ये मत बोलना बच्चों, आपको बहुत गलत चीज़ पढ़ा दी जाती है स्कूल में कि क्या ये नेगेटिव थ्री है, इधर जाके पॉजिटिव थ्री हो जाएगा, नहीं, नेगेटिव थ्री का मतलब तो थ्री नेगेटिव पॉजिटिव है, नहीं, बात ऑपरेशन और उसके साइन में फ़र्क होता है, ये याद रखना जी, ठीक है। अब देखो मैं कांस्टेंट तो उधर ले गया, बट इसको उधर लेके आऊँगा। अब देखो सेम चीज़, यहाँ पे x क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है, मुझे तो x को उठा के लाना है। देखो मैं x को उठा के लाया, पहले टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फाइव लिखो। अब ध्यान से समझो, अगर आज डाउट क्लियर हो गया ना तो बहुत चीज़ अच्छी हो जाएगी आपके लिए। मैं x को उठा के ऐसे ही लाऊंगा, ठीक है, बट x क्या है यहाँ पे ऐड हो रहा है, बाकियों के साथ ऐड हो रहा है ना ये, तो इधर आके क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट कर देंगे इसको, ठीक है जी। तो क्या हो गया, ये ये सब्ट्रैक्ट हो गया x किस में से, इसमें से, सिंपल सी चीज, क्लियर हो गई, वेरी गुड। चलो अब यहाँ पे क्या बचेगा, टू एक्स में से एक एक्स जाएगा तो सिंपल एक्स बचेगा, ये चीज़ तो हमने ऑलरेडी करी है। एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फाइव, ठीक है। तो ये था, आपको इस तरीके से सॉल्व करना है। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में डाल देना कि आपको ये पता नहीं चलता कि इधर एडिशन है तो इधर जाके क्या होगा, या इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो कैसे उधर जाके वो डिवाइड होगा। मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार डालने की ज़रूरत है, आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो बना के लाऊंगा ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो जाए। आगे चलो, काफ़ी चीज़ें इस टॉपिक के अंदर। मैं आपको अब एक एग्जाम्पल और लूँगा एनसीईआरटी का बुक का, क्योंकि वो एग्जाम्पल करवाना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। क्यों वो क्यों है वो मैं आपको बताता हूँ अभी, पहले मुझे एक बार एग्जाम्पल लिखने दो इसका, ठीक है। आप लोगों के पास भी यही एनसीईआरटी की बुक होगी, मैं भी कल कबाड़ी से ख़रीद के लाया हूँ, सही बताऊँ तो, क्यों मेरे पास नहीं थी, अब अब हमें क्या इतनी ज़रूरत पड़ती है ना बच्चों, इसलिए। तो ये five x plus seven upon में two which is equal to three upon में टू एक्स माइनस में फोर्टीन। ये एग्जाम्पल नंबर थर्टीन है आपकी बुक का। ये एग्जाम्पल मैं जानबूझ के करवा रहा हूँ, मैंने अभी बोला आपको ऐसा क्यों है, क्योंकि जिस तरीके से बुक में सॉल्व किया हुआ है ना, ये बहुत ही शॉर्टकट तरीके से सॉल्व किया हुआ है, ये एकदम से आपको समझ में नहीं आने वाला। हमें तो चीज़ वो समझ में आएगी जो स्टेप बाय स्टेप करके चले, ठीक है। तो बुक से इस एग्जाम्पल को सॉल्व करने की, समझने की गलती मत करना, अदरवाइज कहीं ना कहीं सोचोगे कि ये चीज़ हुई कैसे। हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे जो हमने सीखे हैं बिल्कुल। देखो क्या चीज़ है मेरे पास, फाइव एक्स प्लस में एक रैशनल नंबर या फ्रैक्शन बोल लीजिए, सेवन अपॉन में two which is equal to three x है ये, ठीक है। यहाँ पे लिखूँ या यहाँ पे लिखूँ एक ही बात है, थ्री एक्स अपॉन में टू माइनस में फोर्टीन, यही चीज़ है। सबसे पहली चीज़ क्या कि जो भी कांस्टेंट है उधर ले जाओ और जो भी वेरिएबल है इधर ले आओ, यही चीज़ है ना, कर लेते हैं। आ जाओ, देखो इधर है फाइव एक्स, इधर मैं सारे वेरिएबल ले आऊँगा, तो यहाँ पे थ्री एक्स अपॉन में टू क्या हो रहा है, थ्री एक्स अपॉन में टू क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे वो है एडिशन में, सब्ट्रैक्शन तो फोर्टीन हो रहा है, एडिशन के अंदर है वो, ठीक है। तो इसको मैं उठा के यहाँ पे लाऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा भाई हमारे पास सब्ट्रैक्ट, ठीक है ना। फोर्टीन बच्चों सब्ट्रैक्ट हो रहा है, थ्री अपॉइंट टू सब्ट्रैक्ट नहीं हो रहा, फोर्टीन सब्ट्रैक्ट हो रहा है, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है, गलती मत कर देना। इसके आगे साइन क्या है, प्लस का, प्लस का मतलब पॉजिटिव है, बट एक तरीके से वो एडिशन में है यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पे क्या हो गया, माइनस थ्री अपॉन में टू एक्स। अब देखो यहाँ पे क्या है, माइनस फोर्टीन, ओके। अब इधर क्या है, ये सेवन अपॉन में टू पॉजिटिव नंबर है, साथ में क्या हो रहा है वो एडिशन में है, तो इधर जाके सब्ट्रैक्शन में आ जाएगा।
माइनस सेवन अपॉन में टू। ओके, आ जाइए अब आगे सॉल्व करें। अब देखो मेरे पास क्या चीज़ है, मैं इसको फाइव एक्स अप है मेरे पास, इसको ऐसे लिख सकता हूँ ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। माइनस में थ्री अपॉन थ्री एक्स लिख रहा हूँ मैं इसको, थ्री एक्स अपॉन में टू ऐसे लिख लो। इधर क्या है ये माइनस फोर्टीन, तो इसको माइनस फोर्टीन अपॉन में वन माइनस में सेवन अपॉन में टू कर लिया, ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अब फ्रैक्शन फ्रैक्शन की फॉर्म में आ गए ना ये, तो क्या करेंगे, इनके दोनों के डिनोमिनेटर सेम करेंगे ताकि इसको सॉल्व कर सकें। ठीक है जी, आ जाओ अब डिनोमिनेटर सेम करते हैं। तो वन को टू कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ। कैसे करूँगा, वन को टू करने के लिए मुझे टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नीचे किया तो ऊपर भी करूँगा, जो हमने अब तक सिक्स सेवन्थ एट क्लास में सीखते आ रहे हैं हम। Five x multiply by two, okay, then क्या है माइनस का साइन, then देखो ये टू तो ऐसे ही रहेगा, थ्री एक्स भी ऊपर ऐसे ही रहेगा क्योंकि ऑलरेडी टू था। ठीक है जी, इसको क्या कर सकते हैं, सेम वही वन को टू कर सकता हूँ, कर सकता हूँ जी, क्यों नहीं कर सकता, कौन रोकेगा हमें, क्योंकि रूल कहता है। देखो टू हो गया, अब ऊपर क्या करेंगे, कैसे टू हो गया, मल्टीप्लाई करके हुआ ना टू से, वन, वन को टू से किया तो माइनस फोर्टीन को भी टू से मल्टीप्लाई करूंगा, देन माइनस का sign, then minus seven upon में टू, यही चीज़ होगी। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, थोड़ा सा लेंदी पड़ेगा बट सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे आज आपके। Five x multiply by two ten आएगा, ठीक है जी, टेन एक्स आएगा, देन नीचे क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है, then minus three x upon में टू आएगा, ठीक है, इधर क्या आएगा, minus fourteen into two minus twenty eight आएगा, एक साइन नेगेटिव है ना इसलिए, और नीचे क्या आएगा टू, देन इधर माइनस सेवन अपॉन में टू। ठीक है, एक सेकंड दे दीजिए मैं चेक कर लूँ आपको वीडियो क्लियर आ रही है, बिल्कुल आ रही है जी, ठीक है, हाँ। अब देखो ये चीज़ होगी हमारे पास। अब देखो आगे करते चलते हैं इसके अंदर, अब हमें क्या करना है इसके अंदर, देखो इसको सॉल्व करना है। यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ पे टू बराबर आ जाएगा हमारे पास एक बार, क्यों, क्योंकि नीचे दोनों तरफ क्या है डिनोमिनेटर सेम है, तो ऊपर क्या आएगा टेन एक्स माइनस में थ्री एक्स हो गया। इधर चलो, इधर क्या है हमारे पास, ये two, okay, minus twenty eight and ये माइनस सेवन, ओके, ये क्या हो जाएगा बच्चों, टू हो गया, ये ऊपर क्या आ जाएगा सेवन एक्स आ जाएगा, दस एक्स में से माइनस थ्री एक्स होगा तो seven x and minus twenty eight minus seven, operation क्या होगा, एडिशन का sign negative, twenty eight plus seven thirty five upon में टू, ओके। अब मुझे क्या करना है, मुझे तो यहाँ पे वेरिएबल छोड़ना है ना, तो क्या करेंगे हम, सिंपल इस टू को हम क्या करेंगे उधर ले जाते हैं। अभी सेवन एक्स टू को उधर ले गए, माइनस थर्टी फाइव अपॉन में टू, इधर क्या है डिवीजन में है ना, ये वन अपॉइंट टू है, उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, वेरी गुड।
कट गया, खत्म हो गया। इधर क्या बचा, seven x equal to minus thirty five, यही बचा। अब क्या करेंगे, ये सेवन क्या है, मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाके डिवाइड हो जाएगा। देखो सेवन मल्टीप्लाई हो रहा है ना एक्स के साथ, तो इधर जाके डिवाइड हो जाएगा। सेवन के टेबल में कितने पे जाएगा, माइनस फाइव पे, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फाइव। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। बुक में तो I think दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर दिया, then वो चीज़ आपको नहीं समझ में आएगी, तभी मैंने ये करवाया। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल और करवाता हूँ आपकी बुक का, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सॉरी एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है वो। तो हम इसके अंदर देखेंगे कि एक्चुअली में ये जो हम पढ़ रहे हैं ये हमारे काम का आएगा, जिसे हम क्या कहते हैं, एप्लीकेशंस। ठीक है, एप्लीकेशंस मतलब कोई चीज़ कहाँ काम आ रही है। तो जैसे ये चीज़ हमारे एरिया निकालने में काम आ सकती है या कोई और चीज़। तो एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन में क्या है, एज निकालने में काम आएगी है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या, एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन देखिए, आ जाइए। एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है आपके पास ये, जो क्या कहता है कि अर्जुन की एज जो है इस टाइम श्रेया की एज से डबल है। तो हम क्या कहेंगे कि भाई जो श्रेया है, मान लो श्रेया की एज क्या मान ली हमने इस टाइम एक्स ईयर की। ओके, तो अर्जुन की एज कितनी हो जाएगी, कितनी बोली प्रेजेंट में, डबल बोली है, यानी इसकी अर्जुन की एज हम क्या कहेंगे भाई वो हो जाएगी टू एक्स हो जाएगी, डबल हो जाएगी ना श्रेया की एज का। ओके, नेक्स्ट है कि five years ago his age was three times the Shreya's age. पाँच साल पहले जो अर्जुन की एज क्या थी, थ्री टाइम्स थी श्रेया की एज की। तो पाँच साल पहले देखो फाइव इयर्स अगो श्रेया की एज क्या होगी भाई, श्रेया की एज पाँच साल पहले क्या होगी, पहले उसकी उम्र में से पाँच साल कम कर देंगे, पीछे है ना, ठीक है जी। तो अर्जुन की उम्र कितनी हो जाएगी, क्या हो जाएगी भाई, वो कहता है कि अर्जुन की उम्र क्या हो जाती है, जो श्रेया की एज है उसकी तीन गुना हो जाती है। यानी कि भाई देखो अर्जुन की उम्र प्रेजेंट में कितनी थी अभी टू एक्स, तो तीन पाँच साल पहले क्या होगी टू एक्स माइनस में फाइव, ठीक है जी। बट हमें क्या बोला हुआ साथ में, ये जो जितनी उम्र है वो क्या है, श्रेया की उम्र की ट्रिपल है, थ्राइस है, यानी कि थ्री टाइम्स ऑफ जो हमारे पास श्रेया की एज थी पाँच साल पहले उसका थ्राइस हो गया। ये हमारे पास इक्वेशन आ गई, ठीक है जी। इसे सॉल्व कर लो अब, तो ये टू एक्स माइनस फाइव, ये थ्री एक्स माइनस में फिफ्टीन, थ्री एक्स से मल्टीप्लाई होगा और फाइव से होगा, यही आएगा ना हमारे पास। एक्स को उठा के कहाँ लाएंगे, इधर ले आएंगे, तो टू एक्स माइनस में थ्री एक्स और ये माइनस फिफ्टीन है, ये यहाँ पे क्या हो रहा है सब्ट्रैक्ट, उधर जाके ऐड हो जाएगा, सिंपल सी चीज़। अब देखो ये क्या बचेगा, minus one x which is equal to minus ten, ठीक है। इस माइनस से ये माइनस यहाँ से काट दो, काट सकते हैं, तो क्या हो गया x equal to ten ईयर। तो हमारे पास श्रेया की एज क्या आई, दस साल। अर्जुन की प्रेजेंट एज कितनी आई, देखो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे दस को, ट्वेंटी साल। श्रेया की पाँच साल पहले उम्र कितनी होगी, दस में से पाँच गए पाँच साल। और अर्जुन की उम्र कितनी होगी, तो बीस में से पाँच गए पंद्रह साल, ठीक है ना, थ्राइस हो गई ना। देखो three into three, five into three thrice होता है, फिफ्टीन आ गया। तो यही चीज़ आपके पास एग्जाम्पल में दी हुई थी, इसे कर लीजिए। Then जो नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों वो हम करेंगे इसके बाद हमारे पास आता है कि कैसे आप रिड्यूस कर सकते हो इक्वेशन को सिंपल फॉर्म में, ठीक है। Then ये आपके पास एक टॉपिक और रह जाएगा, फिर ये फिनिश हो जाएगा। चलिए करते जल्दी से, आ जाइए।